ये तो बस थोड़ी सी खरोंच है, जब लग जाती तब हम बोलते हैं कि नहीं जादा नहीं लगी बस थोड़ी सी खरोंच है, कैसे बोलेंगे? ये तो बस थोड़ी सी खरोंच है, खरोंच को इंगलिश में बोलते हैं स्क्रेच, मुझे अपने परिबार का पेट पालना है, पेट पालना मतलब भरन पॉशन करना है, कैसे बोलेंगे संटेंस को इंगलिश में? I have to feed my family, means मुझे अपने परिबार का पेट पालना है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, कैसे बोलेंगे? There is nothing to worry, means चिंता करने की कोई बात नहीं है, बैसे अब आपकी तबियत कैसी है? Anyway, how is your health now, means बैसे अब आपकी तबियत कैसी है? सर खुजाना बंद करो, बोलते नहीं कि ज़्यादा खारिश क्यों कर जों, सर खुजाना बंद करो, कैसे बोलेंगे? Stop scratching your head, means सर खुजाना बंद करो, क्या तुम बच्चे को खाना खिला दोगे? Will you please feed the baby, means क्या तुम बच्चे को खाना खिला दोगे? मैं गुमा फिरा कर बात नहीं करता, मतलब कि अगर कोई बात बोलनी तो मैं सीधे बात बोलता हूँ, कैसे बोलेंगे sentence को? इसको बोलेंगे I am straightforward person, means मैं गुमा फिरा कर बात नहीं करता, अपनी टॉपी पकड़े रहना, hold on your head, means अपनी टॉपी पकड़े रहना, hold on your head, प्यार आसानी से नहीं मिलता है, love is not found so easily, means प्यार आसानी से नहीं मिलता है, तुम्हें जलन क्यों हो रही है, why are you getting jealous, means तुम्हें जलन क्यों हो रही है, ये क्या बत्तमीजी है, what nonsense is that, means ये क्या बत्तमीजी है, एक दिन तुम अकेले ही रहे जाओगे, one day you will be left alone, means एक दिन तुम अकेले ही रहे जाओगे, हबा और तेज चल रही है, it's getting even wind here, means हबा और तेज चल रही है, लफजों में ब्यान करना मुश्किल है, कोई बात होती तो बोलते हैं कि नहीं, इसको explain करना मुश्किल है, लफजों में ब्यान करना मुश्किल है, कैसे बोलेंगे, It's hard to put into words Means लफजों में ब्यान करना मुश्किल है गर्मी वाला दिन था It was scorching heat It was scorching heat Means गर्मी वाला दिन था अभी समय है सुदर जाओ Still have time, mend your ways Still have time, mend your ways Means अभी समय है सुदर जाओ ये सब रोज का तमाशा है This has become daily drama This has become daily drama Means ये सब रोज का तमाशा है नहीं तो एक दिन पच्थाना पड़ेगा बोलते हैं ना कि अपने आपको सुधार लो नहीं तो एक दिन पच्थाना पड़ेगा कैसे बोलेंगे? Else you will have to regret one day Means नहीं तो एक दिन पच्थाना पड़ेगा पता नहीं वो क्या बोल रहा है I wonder what he is talking about I wonder what he is talking about Means पता नहीं वो क्या बोल रहा है मैं तुम्हारे रग रग से बाकिफ हूँ I know every inch of you I know every inch of you Means मैं तुम्हारे रग रग से बाकिफ हूँ मेरी लाचारी कोई नहीं समझता लाचारी मीज बेबसी कैसे बोलेंगे? Nobody realizes my helplessness Nobody realizes my helplessness Means मेरी लाचारी कोई नहीं समझता मुझे तुम्हारी खेरात की जरूरत नहीं है खेरात बोलते हैं दान को इस sentence को हम इंगलिश में बोलेंगे I don't need your arms I don't need your arms Means मुझे तुम्हारी खेरात की जरूरत नहीं है मैं अवारागर्दी कर रहा था He was loitering Means मैं अवारागर्दी कर रहा था मैंने उसे फटकार लगाई I reworked him I reworked him Means मैंने उसे फटकार लगाई तुम मेरी नजरों में गिर गए हो You have lowered yourself in my eyesight You have lowered yourself in my eyesight Means तुम मेरी नजरों में गिर गए हो जूट के साथ सच को मत मिलाओ Don't mix fiction with facts Don't mix fiction with facts Means जूट के साथ सच को मत मिलाओ तुमसे बात करना ही बेकार है Talking to you is of no use Talking to you is of no use Means तुमसे बात करना ही बेकार है मैं जो भी हूँ खुश हूँ उसके साथ ही I am happy with who I am I am happy with who I am Means मैं जो भी हूँ खुश हूँ उसके साथ ही तुम मुझे उपदेश क्यों दे रहे हो Why are you lecturing me Why are you lecturing me Means तुम मुझे उपदेश क्यों दे रहे हो वैं जिसके लायक है उसे मिल रहा है He is getting what he deserves Means वैं जिसके लायक है उसे मिल रहा है उसे खुद पर बहुत घमन्द है He is so proud of himself Means उसे खुद पर बहुत घमन्द है वैं अपने ब्यवार पर शर्मिन्दा है He was embarrassed of his behavior Means वैं अपने ब्यवार पर शर्मिन्दा है वैं भही है जिसने तुम्हारी साहिता के लिए मनाया He was the one who convinced us to help you out Means वैं भही है जिसने हमें तुम्हारी साहिता के लिए मनाया मैं अब घमन्दी कभी नहीं बनूँगा I will never be snooty now I will never be snooty now Means मैं अब घमन्दी कभी नहीं बनूँगा मुसीवत के समय हमेशा श्याम ने उसकी साहिता की श्याम always helped him out in times of trouble मुसीवत के समय हमेशा श्याम ने उसकी साहिता की शांत रहो चिलाओ मत Keep calm, don't yell Keep calm, don't yell Means शांत रहो चिलाओ मत उसने अपनी तलबार निकाली He drew his sword out He drew his sword out Means उसने अपनी तलबार निकाली क्या तु मुझे बेब को बना रहे हो, मेरे साथ मत खेलो Are you bluffing? Don't play with me Are you bluffing? Don't play with me Means क्या तु मुझे बेब को बना रहे हो, मेरे साथ मत खेलो Shiam हमारे समुह में नया है Shiam is new to our group Shiam is new to our group Means Shiam हमारे समुह में नया है उसकी एक आंख खराब है He is blind of one eye He is blind of one eye Means उसकी एक आंख खराब है He is blind of one eye तुम पोरे दिन खाली थे You were idle throughout the day You were idle throughout the day Means तुम पोरे दिन खाली थे Shiam अपने मन की करता है Shiam has his own ways Shiam has his own ways Means शiam अपने मन की करता है इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है It makes no any difference to me It makes no any difference to me Means इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है बो कपड़ा घटिये क्वाल्टी का था That cloth of inferior quality That cloth of inferior quality Means बो कपड़ा घटिये क्वाल्टी का था Sita अपनी उम्र से कम लगती है Sita looks younger than her age Sita looks younger than her age Means Sita अपनी उम्र से कम लगती है Ramu अपनी उम्र से ज्यादा लगता है Ramu looks older than his age Ramu looks older than his age Means Ramu अपनी उम्र से ज्यादा लगता है हम लोग मिलकर उसे हरा सकते है We can get together and overpower him We can get together and overpower him Means हम लोग उसे मिलकर हरा सकते है अब इस शेतानी के बाद Sam अपनी पत्नी का सामना कैसे करेगा Now, how will Shyam confront his wife after this mischief? Means अब इस शेतानी के बाद Shyam अपनी पत्नी का सामना कैसे करेगा एकदम बैसा करो जैसा मैं कहता हूँ Do exactly as I say Do exactly as I say Means एकदम बैसा करो जैसा मैं कहता हूँ उसकी आंटी बेरहम है His aunt is ferocious His aunt is ferocious Means उसकी आंटी बेरहम है Ramu के पास एक निर्देई कुत्ता है Ramu has a ferocious dog Ramu has a ferocious dog Means रामू के पास एक निर्देई कुत्ता है बिल्ली ने मेरी और चलांग मारी Cat left towards me Cat left towards me Means बिल्ली ने मेरी और चलांग मारी किसी दिन तुम बड़ी परिशानी में फंस जाओगे You will land up in big trouble someday Means किसी दिन तुम बड़ी परिशानी में फंस जाओगे My head was thrombing Means मेरा सिर ठनक रहा था His head was splitting Means उसका सिर दर्द से फट रहा था मेरी आंखों से पानी बह रहा है My eyes are watering My eyes are watery Means मेरी आंखों से पानी बह रहा है यह एक अच्छा शगुन है This is a good oman This is a good oman Means यह एक अच्छा शगुन है बेदिहाती लगता है He seems to be rustic He seems to be rustic Means बेदिहाती लगता है मैं कौशिश करती रहूंगी I will keep on trying I'll keep on trying Means मैं कौशिश करती रहूंगी बैं मुझसे सुन्दा नहीं हो सकती है She can't be prettier than me She can't be prettier than me Means बैं मुझसे सुन्दा नहीं हो सकती है बैं मुझसे सुन्दा नहीं हो सकती है